हालो आवरीवन माई नेम इस सुरभी सिंग और आज मैं आपके लिए टॉपिक लेकर आई हूं प्रोडक्शन शिस्टम का और मुस्ट आपका क्वालिटी खदम होने वाला है और स्टूडेंट्स के फीडबैक आने शुरू हो गया है इसका मतलब स्टूडेंट्स ने पढ़न हैं तो अपना जी जान लगा दीजिए और जो स्टूडेंट नहीं पढ़ना शुरू किया है वो अपना एक एक दिन वेस्ट कर रहे हैं इन स्टूडेंट जो पढ़ना शुरू कर दी हैं इनका स्लेव जल्दी खतम हो जाएगा और इनके पास रिवीजन के बहुत सारी ऑप अगर मैं प्रोड़क्शन सिस्टम की बात करती हूं तो प्रोड़क्शन सिस्टम क्या होता है सपोज आप क्या करते हुआ आप मार्केट से जाते हैं कोई भी समान बहुत ईसली खरिद कर ले आते हैं लाइक पैन हुआ क्यालकुलेटर हुआ बुक्स हुआ या कोई भी आप ग्रॉसरी का समान किया सकते हैं बिस्केट नमकीन वगेरा बट आपने कभी देखा है कि उसका प्रोडक्शन कैसे होता है उसके प्रोडक्शन के लिए कौन सा टाइप यूज होता है कार के प्रोडक्शन के लिए क्या वही टाइप यूज होगा जो आपका बिस्केट या नमक इसकी चीजे बनती है उसके लिए यूज होता है प्रोजेक्ट प्रोडक्शन में आपको यह ध्यान रखना है कि आप दिसे नॉर्मली क्या होता है कि बिस्किट क्या है एक जगा प्रोड्यूस हुआ फिर वो अलग-अलग सिटीज में अलग-अलग कंट्रीज में आप उसको करते हो तो मतलब बना कहीं और पर और वो ट्रांसफर कहीं और होता गया प्रोजेक्ट प्रोडक्शन में ऐसा नहीं है प्रोजेक्ट प्रोडक्शन का मतलब है ऐसे प्रोजेक्ट जहां पर वो समान बनता है तो वो वहीं पर फिक्स होता है आप उसको मूव नहीं करा सकते ह आपका आता है power plant power plant जैसा इस project production है जैसे होहाँ पर जो machines लगाई जाती है आपका koelay के तुरू electricity generate करने को तो वो production यानी वो पूरा setup करना उस setup करने को हम कौन सा production बोलेंगे project production बोलेंगे it is complex complex होता है fixed project position होता है जैसे आप इसको हिलाडो ला नहीं सकते हैं इट कैन बी civil engineering project, army project clear है, जहां पर आपने एक बार project को establish करती है तो आप उसको move नहीं करा सकते हो next में बात करती हूँ job production job production में basically होता है कि non standard product produce होते हैं जबकि customer की जो जरूरत होती है इसमें जो आपका lot size होता है वो बहुत बड़ा नहीं होता है customer की demand के हिसाब से आपका specifically कोई product को produce किया जाता है इसमें variety बहुत हाई होती है जिसे अगर आप बात करो auto, auto की का गाडिया हो या जो medium range की गाडिया होती है वो बहुत जादा produce होती है बहुत जादा उनका production होता है अगर आप बोलो 50-60 लाग की गाड़ी BMW, Mercedes जिनको खरिदने वाले बहुत कम होते है अगर आप फरारी की बात करें तो फरारी एक टाइम में सिफ सचें तंदूलकर के पास थी पूरे इंडिया में तो आप ही सोचों को ऐसी special variety of things जिनका production बार बार नहीं होता है जिनका production on customer demand होता है उस type की production को हम बोलते है job production इसमें क्या होता है कि हम highly skilled manpower को use करते है क्योंकि ये एक तो बहुत बार बनता नहीं है और क्यों इसकी lot size बहुत कम होती है एक्जामपल में special type of car जिससे मैंने आपको बताया है special type of cloths के बारे में भी बात कर सकते हो जिससे अगरा first try खोलोगे तो first try पे कुछ-कुछ ऐसी चीज़े होती है जो pre-orders पे लिखा होता है यानि आप उसको order करोगे तो ही वो deliver करेंगे उसको आपका purchase directly नहीं कर सकते हो no doubt उसका जो arriving time होगा उसका जो dispatch time होगा normal product के dispatch time से थोड़ा ज़्यादा बढ़ा होगा क्योंकि आपके order के बाद वो उस product को बनाना शुरू करेंगे next मैं बात करती हूँ batch production की batch production में क्या होता है कि आपका एक batches में आपका lot निकलता है यह आपका maximum use production होता है और इसमें आपके repetitive production होते है जैसा मैंने अभी आपको job production में बताया था कि repetitive production नहीं होते है इसमें आपका क्या होता है कि आपके repetitive production होते है इसमें क्या होता है कि different batches में performance हो रही होती है एक बार में जब एक operation complete हो जाता है तब ही हम दुबारा next operation को शुरू करते हैं work is divided into operations and one operation done at a one time one pass them then we go for a second इसमें ये नहीं है कि आप parallel दो operation को एक साथ perform कर सको meet repetitive customer order ये customer के बार-बार order करने के बाद produce होता है जिसे कर आप एक साल का car का I-20, I-10 जो एक medium range की car है उनकी साल भर के selling cost को देखकर selling number of selling items को देखने के बाद next time इनका batch production पुराने customer के feedback पर होता है इसमें जिगन fixture को use करते हैं ताकि production rate increase करता रहा है ध्यान रखेगा ये repetitive production के लिए है जबकि जो job production था वो आपका repetitive production के लिए नहीं use हो रहा था और identical product ही produce होते हैं जोब production में ऐसा नहीं ताकि identical product produce होंगे next में बात करती हूं mass production की mass production का मतलब है जैसे अगर आप example दे सकते हो की number of pens को produce कर रहे हो इसमें high consumption होता है और high demand होती है pen है और या soap हो गया साबुन की demand अपकी हमीशा रही है असा नहीं कि दिमांड कभी भी नहीं खतम हो जाएगी तो यह mass में produce होते हैं यह इस बिहाब पे नहीं बैठे होते हैं कि हमारा पिछला feedback क्या रहा है पिछला हमारा forecasting क्या हो रहा है प्रोडक्त बिका है कि नहीं बिका है यह products in any how बिकिंगी ही तो इसमें क्या होती है इसमें क्या होती है minimum variety होती है आप एक product आप पारले जी biscuit देखे कितने सालों से चला रहा है उसमें कोई variety नहीं आई है पट वो फिर भी बिकता है special purpose machine इसके लिए use होती है काम करने के लिए इसमें low skilled workers required होते हैं इसके लिए आपको कोई अगर आप कभी इनकी production company में जाओ तो 9-10 pass workers भी काम कर रहे होते हैं जो consumer goods के items हो गया like chocolates biscuit next में बात करते हूं continuous production continuous production आपका mass production का ही एक सब टाइप से continuous production and assembly production इसमें क्या होता है कि आप continuous produce कर रहे होगे जैसे अमूल मिल्क है आप किसी भी दिन अपनी machine को hold पर नहीं डाल सकते हो आपको continuous ही product को produce करना है तो सेम ऐसे mass production होता है बस इसमें production continuous होता है hopefully आपको यह समझ में आया होगा वीडियो अगर नहीं समझ में आया तो आप comment box में मुझे comment करके पूच सकते हैं फेस्बुक पर मैं पर डे question post कर रही हूँ 5-10 आपको facebook का link description box में मिल जायागा dear student तो please अपनी पढ़ाई कीजिए और बहुत मन से कीजिए चैनल पसंद आ रहा है तो like and subscribe जरूर कीजिएगा thank you